नमस्कार मैं जहांगिर आलम आप देखने कोल फिल्म मिलर हर पल आपके साथ तो रामन तो सीता माद्वा को छुए तक नहीं थे आग तक नहीं उठाएं थे लेकिन जो ये रेपिस्ट लोग छुटते हैं और पुरी तरह से कर देते हैं इन लोगों सजा नहीं होती है इन लोगों सजा नहीं होती है तो रामन तरहन का भी सिस्टम ख़दम नहीं होती है मैला परकॉष परदेश अदेश पिंकी अगरवाल आज बोलती हूँ कि योगी सरकार आप इंसाफ दो जस्टिस फॉर मनिशा भारत की बेटिया यदि आप इंसाफ नहीं दे सकते हो तो योगी सरकार को वर्खस्त किया जाए योगी सरकार की हमें जरूरत नहीं है क्यूंकि मोधी सरकार तो हमारे लिए कुछ करते नहीं है हम ऐसा सान नहीं करेंगे आज हमारी बेटियों के साथ ऐसा हो रहा है कल दिन कोई भी हमारी बेटिया सुरच्छित नहीं है आज हम लोग इस तस्वीर के सामने केंडल जला करेके क्या कर रहे हैं? लड़कया लड़कया हैं, भारत की ब्पी सरकार से क्या दिमांद करते हैं? पुरण की तुरण की तुरण की तुरण सजा हूँ। गतनरोगर इस तुरण की तुरण सजा हूं। मौधी सरकार को मोधी सर्कार रेपिस्ट को सजा नहीं दे रहें उनलोगों का साथ दे रहें सलिए आज बेटियों का जो रेप हुआ उनका सरीर को जलाने का उनको अधिकार किसने दिया रात को पूरे समाज का रेप हैं आज हम बेटिया सुरच्षित नहीं है समाज दोसी है क्योंकि मोधी सरकार वwn लोग को छूड़ दे रही है इसलिए लड़कों के मनवाउना बढ़ा है पुल नी रही है तो इन लोग की हिम्मत बढ़ रही है तो हम सरकार से एक ही मांग करते हैं कि तुरंद की सरकार नहीं दे सकती है तो चुड़िया पहन के बैठ जाए पढ़ाओ का नारा मोधी सरकार क्यों दिये ते आप लोग को पता है इसके अंदर भी एक रीजन है हम लोग को समझ में नहीं था बेटी बचाओ बेटी बचाओ एक नारा था उनका उसके अंदर बहुत बड़ा रीजन शिपा हुआ था बेटी बचाओ तुम लोग बेटी को पढ़ाने बेजोगे तो पूरे हम लोग नोच के खाएंगे और तुम लोग कुछ नहीं कर पाओग यह का यह नारा हम लोग नहीं समझ पाएं थे आज हमारी बेटियों के साथ यह हो रहा है और हमारे देश में यह हो रहा है तो हम यहीं चाहते हैं मोदी सरकार बरखास्त हो वहां राष्ट परती सासन लागू किया जाए तासन हमें नहीं चाहिए एसी लिए है कि जो हम लोग का बार्त वा इस्स दॉरक्शित चाहिए विसी लिये हम लोग चाहता है इसका इंसब चाहिए मुझी सअंसार का इसका इंसब दीजिए अप लोग इंसब चाहता है, की ऐसा तरह की रह नहीं होना चाहिए आप लोग किसी संस्तास हैं या किसी पाटी किसी दल से हैं। आपने पूछा हमें बलातकार हो रहा है तो मैं यह बोलना चाहती हूं बलातकार को तो रोग नहीं पाएंगे। मुझे कई लोगों ने पूछा यह चीज आप लोग देखते भी आएंगे सोचल मेडिया पर कि पिंगी जी बलातकार कैसे रोका जाए तो मैं बताओं बलातकार कैसे रुकेगा। तो मेरे इसाब से बलातकार रोकने के लिए एक ही है कड़ा कानून बनाया जाए नहीं तो बात नहीं किया जाए हम लोगों से फिर हम कानून बनाएंगे फिर हमारी सरकार कुछ नहीं कर पाएगी। कि सी एम को महां से बरकास्त क्या जाए बलातकारी भगवाधारी है और जो बोलते हैं कहते हैं कि सादू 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 जी है न योगी जी तो सादू ही रेप करते हैं सादू ही रेप करते हैं इसलिए वह आज हम लोगों का साथ नहीं दे रहे हैं उनको बात करने की तमीज थमीज नहीं है उनके मतलब उनके मेंबर लोग को बात करने की थमीज नहीं है टीम को आज सिमा कुछ वादीदी को बोला गया है कि आप उरतों के कारण रेप होता है क्या हम औरते बोलते हैं रेप करो यह अपमान हम नहीं सहेंगे कि यो इंब आ अरोपीों को बचा रही है आज योगी सरका योगी हम लोग की पेटियों की कीमत लगा रहा है अज ये बेटी मरी है पचीस लगा किमत लगा है इसकी कल वो वेटी मरी आज वो चार है रेप तो एक मिनिट में किया जाता है क्या सजा मोधी सरगा बैठ के लाल किला पर खड़े होके बोले थे न कि जो रेप करते हैं उनको दो दिन के अंदर सजा दी जाएगी तो आज तो पंदर दिन से उपर हो गिया तो उन लोग को क्यों बिठा हैं वो उनके दमाद हैं क्या जो उनको बिठा गे उनकी सेवा कर रहे हैं क्यों नहीं उनको दिया जा रहा है सजा आज बैठी का रेप किया गिया बैठी को बुरी तरह से मारा गिया हॉस्पिटलाइज हुई पंदरा दिन में बोला जाता है कि दस दिन बाद आप लोग उठें पंदरा दिन में इसका चली गई है तो इनके परिवार को क्या हक नहीं था क्या कि इनकी बोड़ी इनके परिवार को हक नहीं था कि इनके बोड़ी परिवार को मिले इनके परिवार को बोड़ी ना देकर यो उन्होंने ये गलत काम किया है और फिर दूसरी बेटी का भी यही किया साड़े दस बजे क्यों और अभी दो बेटी को और हुआ उन लोग के साथ भी ऐसा और वो उसके परिवार को नजर बंद करके रखे वे हैं सिमा कुस वाद इदी को नहीं जाने दे रहे हैं मीडिया को न मिला और हमारी घर समाज की बेटियों भारत की बेटियों जस्तिस न मिला तो इसकी खिलाब बहुत बड़ा एक्सन उठेगा यदि मौदी सरकार नहीं कर सकती है तो बार बार मैं बोलती हूं चूड़ी पहने और नाच करे बीच रोट पर आके हम तमासा देखे उनका फिर पहर नहीं को कुरसी क्यों है उनको बरकास्त किया जाए वहां से BJP सरकार को यह बरकास्त किया जया जाय मिज़ेपी के खिलाव करवाया हमारी बेटियों के साथ हुआ हमारी बैटियों को इंसाफ मिल जाता ना उन लोग को फांसी हो तो हमें इतना दुख नहीं होता बैटियों का इंसाफ में जाता ध्यंका रेडी के साथ हुआ पर यंकाृड के सथ Kenya वा था हाइवे पर तो वो थी तो उनको क्या गिया रेट किया और जला गे मर दिया गया एक तो श्रेफ कर लिया उपर से जला गे मर दिया वो ठीक है Encounter हो गया, उसमें भी बोला जाता, क्यूं किया Encounter, किसलिए किया Encounter, तो क्या उसका मतलबा दमा दे क्या, कि Encounter ना करें? क्या लगता है उसका? मुझ लगता है क्या? हम बस इतना ही मागए, योगी सरकार को बरखास्त कर जाएं, वहाँ पर रास्थपति, सासन लाग किया जाए कि सीम को भगवादारी को वहां से बर्खास्त किया जाए ज्यादा यूपी में ही रेप होता है हर इस्टेट में होता है तो हर इस्टेट का होता हमारे बंगाल में क्यों नहीं होता हमारे बंगाल में नहीं हो रहा है यदि हमारे बंगाल में होगा तो हमारे बंगा हमें अंसन भी करना होगा तो हम बैठके करेंगे हमें दो दीन के अंदर इंसाफ चाहिए दो दीन के अंदर